Welcome to Dream KBC GK. दोस्तों, आज इस वीडियो के अंदर गुजरात राज्य के General Knowledge के टॉप 50 पूरे 50 क्वेश्चन लेके आए हो। हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लगे, नॉलेजेबल लगे, आपकी स्टडी में हेल्पफुल लगे तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर अभी तक आपने हमारा यह channel Dream KBC GK channel subscribe नहीं किया है दोस्तों, आपको नम्र विनती रहेगी, आप नीचे रहे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले ऐसे ही नए नए नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी दोस्तों। तो let's friend start करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, गुजरात में भारत की पहली आईएफएससी गिफ्ट सिटी कहाँ शुरू की गई है? क्वेश्चन का उत्तर है गुजरात के गांधीनगर। तो गुजरात का पाटनगर गांधीनगर में भारत की पहली आईएफएससी गिफ्ट सिटी शुरू की गई है। क्वेश्चन नंबर टू, गुजरात राज्य के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? क्वेश्चन का उत्तर डॉक्टर जीवराज नारायण मेहता गुजरात राज्य के प्रथम मुख्यमंत्री थे और गुजरात के अमरेली जिले के थे। और प्रथम राज्यपाल कौन थे? तो मेहदी नवाज जंग। और प्रथम मुख्य, प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थे? तो आनंदीबेन पटेल गुजरात राज्य के प्रथम महिला मुख्यमंत्री थे, जो वर्तमान में मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के राज्यपाल है। क्वेश्चन नंबर थ्री, प्राचीन गुजरात के प्रसिद्ध विश्वविद्यालय का नाम क्या था? क्वेश्चन का उत्तर है वल्लभी विद्यापीठ प्राचीन गुजरात के प्रसिद्ध विश्वविद्यालय का नाम था। क्वेश्चन नंबर फोर, गुजरात में सबसे बड़ा पुस्तकालय कौन सा है? क्वेश्चन का उत्तर है सेंट्रल लाइब्रेरी वडोदरा, गुजरात का सबसे बड़ा पुस्तकालय है, लाइब्रेरी है। Question number five, Gandhi ji ने भावनगर के किस कॉलेज में पढ़ाई की थी? क्वेश्चन का उत्तर है सामल दास कॉलेज में गांधी जी ने पढ़ाई की थी भावनगर के। क्वेश्चन नंबर सिक्स, अहमदाबाद का भद्र किला किसने बनवाया था? अहमदाबाद का प्रसिद्ध भद्र किला किसने बनवाया था? क्वेश्चन का उत्तर सुल्तान अहमद शाह ने अहमदाबाद का भद्र किला बनवाया था और अहमदाबाद के संस्थापक भी सुल्तान अहमद शाह है। Question number seven, Narsinh Mehta के जीवन पर मीराबाई ने किस कवि को, को लिखा है, किस कविता को लिखा है? यहाँ पे नरसिंह मेहता के जीवन पर मीराबाई ने कौन सी कविता लिखी है? क्वेश्चन का उत्तर नरसिंह का, नरसिंह का महाइरा, नरसिंह का महाइरा नरसिंह मेहता के जीवन पर आधारित कविता है। नरसिंह मेहता की बात की तो गुजरात के आदि कवि, प्रसिद्ध कवि है, कवि थे वो। क्वेश्चन नंबर एट, लंदन में इंडियन होम रूल सोसाइटी के संस्थापक कौन थे? क्वेश्चन का उत्तर है श्यामजी कृष्ण वर्मा लंदन में इंडियन होम रूल सोसाइटी के संस्थापक थे, स्थापना की थी। क्वेश्चन नंबर नाइन, गुजरात का कौन सा प्रतिष्ठित नेता पहली बार किसी राज्य का राज्यपाल बना था? क्वेश्चन का उत्तर है चंद, चंदूलाल त्रिवेदी ओडिशा के राज्यपाल बने थे पहली बार।
क्वेश्चन नंबर टेन, गुजरात राज्य की स्थापना का भव्य उत्सव कहाँ हुआ था? गुजरात राज्य की जब स्थापना हुई थी तो कहाँ हुई की गई थी, इसका समारोह का आयोजन कहाँ किया गया था? इस क्वेश्चन का उत्तर साबरमती आश्रम अहमदाबाद में गुजरात राज्य की स्थापना का भव्य समारोह उत्सव का आयोजन किया गया था। क्वेश्चन नंबर इलेवन, गुजरात में भगवान विष्णु की भव्य मूर्ति कहाँ स्थित है? क्वेश्चन का उत्तर शामलाजी में स्थित है भगवान विष्णु की विश्वरूप दर्शन की मूर्ति। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, अहमदाबाद में आयुर्वेदिक कॉलेज की स्थापना सबसे पहले किसने की थी? इस क्वेश्चन का उत्तर है भिक्षु अखंड आनंद ने अहमदाबाद में आयुर्वेदिक कॉलेज की स्थापना की थी सबसे पहले। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, नर्मदा नदी की लंबाई कितनी है? इस क्वेश्चन का उत्तर बारह सौ नवासी किलोमीटर नर्मदा नदी की लंबाई है, जो गुजरात में, गुजरात की लाइफलाइन कहते हैं नर्मदा को, जीवादोरी। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, गुजरात से गुजरने वाला सबसे व्यस्त राष्ट्रीय राजमार्ग कौन सा है? क्वेश्चन का उत्तर है N H eight, national highway number आठ, गुजरात से गुजरने वाला सबसे व्यस्त राष्ट्रीय राजमार्ग है। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, गुजरात में प्रथम प्लेनेटोरियम तारामंडल कहाँ स्थापित किया गया था? इस क्वेश्चन का उत्तर सूरत में स्थापित किया गया था प्रथम प्ले, प्लेनेटोरियम, इसका नाम है Sardar Vallabh Bhai Patel planetarium. Question number sixteen, school जाने वाले बच्चों को बीमा कवर प्रदान करने की वाली गुजरात सरकार की योजना का नाम क्या है? इस क्वेश्चन का उत्तर विद्यादीप योजना, स्कूल जाने वाले बच्चों को बीमा कवर प्रदान करने वाली गुजरात सरकार की योजना है। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, महागुजरात आंदोलन के नेता कौन थे? इस क्वेश्चन का उत्तर इंदुलाल याग्निक ने महागुजरात आंदोलन की आगेवानी की थी। क्वेश्चन नंबर एटीन, सरदार सरोवर योजना का शुभारंभ किसके द्वारा किया गया था? इस क्वेश्चन का उत्तर पंडित जवाहरलाल नेहरू द्वारा सरदार सरोवर योजना का शुभारंभ किया गया था। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, गुजरात विधानसभा के पहले अध्यक्ष कौन थे? इस क्वेश्चन का उत्तर कल्याण जी मेहता, कल्याण वी मेहता गुजरात विधानसभा के पहले अध्यक्ष थे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, आज़ादी के बाद सोमनाथ मंदिर का पुनर्निर्माण किसने करवाया था? इस क्वेश्चन का उत्तर सरदार वल्लभ भाई पटेल ने आज़ादी के बाद गुजरात में सोमनाथ मंदिर का पुनर्निर्माण करवाया था। सोमनाथ मंदिर जो भगवान शिव का प्रसिद्ध मंदिर है, जो बारह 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 ज्योतिर्लिंग में प्रथम ज्योतिर्लिंग सोमनाथ मंदिर है। दोस्तों इस वीडियो में पूरे गुजरात के पूरे पचास क्वेश्चनों को मैंने कवर किया है। टॉप फिफ्टी क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपकी आने वाली सभी एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है ये। दोस्तों हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक जरूर कीजिए, हो सके तो आपके फेसबुक या व्हाट्सएप के स्टडी ग्रुप में इसे शेयर कीजिए ताकि कोई ज़रूरतमंद स्टूडेंट को ये वीडियो हेल्पफुल हो। हो सके तो लाइक जरूर करना। Question number twenty one, Arya Samaj के संस्थापक कौन थे?
इस क्वेश्चन का सही उत्तर है स्वामी दयानंद सरस्वती, आर्य समाज के संस्थापक थे। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर 22, गुजरात की उच्चतम पर्वत चोटी कौन सी है? इस क्वेश्चन का सही उत्तर है गिरनार, गुजरात की उच्चतम पर्वत चोटी है जो जूनागढ़ जिले में है। क्वेश्चन नंबर 23, सूरत किस नदी के किनारे स्थित है? इस क्वेश्चन का उत्तर है तापी नदी के किनारे स्थित है सूरत शहर। Question number 24, Indroda park प्राणी संग्रहालय गुजरात में कहाँ स्थित है? इस क्वेश्चन का सही उत्तर है गांधीनगर में स्थित है इंद्रोड़ा पार्क प्राणी संग्रहालय। क्वेश्चन नंबर 25, अंबाजी तीर्थ किस पर्वत श्रृंखला में स्थित है? गुजरात में। इस क्वेश्चन का उत्तर है अरावली पर्वत श्रृंखला में स्थित है अंबाजी तीर्थ स्थान, प्रसिद्ध मंदिर है ये। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर 26, भारत की सबसे बड़ी सॉफ्टवेयर कंपनी विप्रो के अध्यक्ष कौन है? चेयरमैन कौन है? इस क्वेश्चन का सही उत्तर है अजीम प्रेमजी। अजीम प्रेमजी गुजरात से है, सॉफ्टवेयर इंजीनियर कंपनी विप्रो के अध्यक्ष, chairman. Next question, question number 27, Saputara किस पर्वत श्रृंखला में स्थित है? इस क्वेश्चन का सही उत्तर है सह्याद्री पर्वत श्रृंखला में स्थित है Saputara hill station. Question number 28, Gujarat में ब्लैक बक नेशनल पार्क कहाँ स्थित है? गुजरात में कालियार राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? इस क्वेश्चन का सही उत्तर है वेलावदर। वेलावदर में गुजरात में कालियार, कालियार नेशनल पार्क है, बहुत ही प्रसिद्ध है, विश्व प्रसिद्ध है। क्वेश्चन नंबर 29, गुजरात में राष्ट्रीय उद्यान कितने हैं? इस क्वेश्चन का सही उत्तर चार है। गुजरात में टोटल चार राष्ट्रीय उद्यान है, नेशनल पार्क है। क्वेश्चन नंबर थर्टी, गुजरात में कितने वन्य जीव अभ्यारण्य है? वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कितनी है गुजरात में? इस क्वेश्चन का उत्तर ट्वेंटी वन है, वन्य जीव अभ्यारण्य गुजरात में। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, विशाल हमीरसर झील कहाँ स्थित है? प्रसिद्ध हमीरसर लेक झील कहाँ है? इस क्वेश्चन का उत्तर भुज में है, कच्छ के भुज, भुज में हमीरसर झील है, जो कच्छ जिले का मुख्य मथक है Bhuj. Question number thirty two, पहला गुजराती न्यायाधीश कौन था? सर्वप्रथम गुजराती न्यायमूर्ति कौन थे? इस क्वेश्चन का उत्तर नाना भाई हरिदास प्रथम गुजराती न्यायाधीश थे। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, किसके कार्यकाल में गुजरात की राजधानी अहमदाबाद से चांपानेर स्थानांतरित की गई थी? इस क्वेश्चन का उत्तर महमूद बेगड़ा के कार्यकाल में गुजरात की राजधानी अहमदाबाद से चापानर, चांपानेर स्थानांतरित की, स्थानांतरित की गई थी। तो महमूद बेगड़ा ने चांपानेर को अपनी राजधानी बनाया था। Question number thirty four, Shahjahan द्वारा बनवाया गया मोती शाही महल गुजरात में कहाँ स्थित है? इस क्वेश्चन का उत्तर है अहमदाबाद में स्थित है, शाहजहां द्वारा बनवाया गया मोती शाही महल। Question number thirty five, Gujarat में वेद मंदिरों के संस्थापक कौन थे? इस क्वेश्चन का उत्तर स्वामी गंगेश्वरानंद जी गुजरात में वेद मंदिरों के संस्थापक थे।
Question number thirty six, Gujarat का पहला तेल क्षेत्र कहाँ स्थित है? इस क्वेश्चन का उत्तर लून, लुणेज, लूंजा, लुणेज आता है। लुणेज में, गुजरात के लुणेज में गुजरात का पहला तेल क्षेत्र है। Question number thirty seven, Gujarat पर्यटन निगम की स्थापना कब की गई थी, किस वर्ष की गई थी? क्वेश्चन का उत्तर 1975 में गुजरात पर्यटन निगम की स्थापना। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। स्टेच्यू ऑफ यूनिटी की ऊंचाई कितनी है? इस क्वेश्चन का उत्तर है एक सौ बयासी, one hundred eighty two metre है स्टेच्यू ऑफ यूनिटी की ऊंचाई। सबसे, दुनिया की सबसे ऊंची प्रतिमा है स्टेच्यू ऑफ यूनिटी। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। Question number thirty nine, Statue of Unity किसने डिजाइन किया था, किया है? इस क्वेश्चन का उत्तर राम वी सुथार ने स्टेच्यू ऑफ यूनिटी डिजाइन किया है और इसका बांधकाम एल एंड टी कंपनी ने किया है। ला, लार्सन एंड टूब्रो कंपनी ने इसका बांधकाम किया है। Question number forty, Shri Arvind Ghosh Gujarat की किस यूनिवर्सिटी में अंग्रेजी के प्रोफेसर थे? इस क्वेश्चन का उत्तर महाराजा सयाजीराव यूनिवर्सिटी वडोदरा में श्री अरविंद घोष गुजरात, गुजरात की ये यूनिवर्सिटी है, इसमें अंग्रेजी के प्रोफेसर थे। Question number forty one, Gujarat के किस जिले में बॉक्साइट पाया जाता है? इस क्वेश्चन का उत्तर जामनगर जिले में बॉक्साइट पाया जाता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। अहमदाबाद की जुम्मा मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? इस क्वेश्चन का उत्तर है अहमदा, अहमद शाह बादशाह ने अहमदाबाद की जुम्मा मस्जिद का निर्माण करवाया था। ब-, ये ब-, क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, प्रसिद्ध जैन तीर्थ महुडी के संस्थापक कौन है? इस क्वेश्चन का उत्तर है आचार्य बुद्धि सागर जी। प्रसिद्ध महुडी जैन तीर्थ है, गुजरात में फेमस है। महुडी जो मेहसाणा जिले में आता है, तो उसका संस्थापक आचार्य बुद्धि सागर जी ने इसकी स्थापना करवाई थी मंदिर की। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, प्रसिद्ध अडालज की वाव किसने और कब निर्माण की थी? इस क्वेश्चन का उत्तर रानी रूडाबाई ने चार सौ चौदह सौ निन्यानवे में प्रसिद्ध अडालज की वाव का निर्माण करवाया था रानी रूडाबाई। बहुत ही इंपॉर्टेंट है। Question number forty five, Gujarat में एमए की डिग्री प्राप्त करने वाला पहला व्यक्ति कौन था? इस क्वेश्चन का उत्तर अंबालाल शंकरलाल देसाई गुजरात में एमए की डिग्री प्राप्त करने वाले पहले व्यक्ति थे। Question number forty six, Gujarat की प्रसिद्ध भील लोक, लोक गायिका कौन है? लोक गायिका आता है यहाँ पे, भील लोक गायिका कौन है जिसे गुजरात की कोयल भी कहते हैं, नाइट एंगल भी कहते हैं। इस क्वेश्चन का उत्तर है दिवाली बेन भील, जिसको गुजरात की कोयल भी कहते हैं और उसको लोक गायिका है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन, प्रसिद्ध हिंदी फिल्म अभिनेता संजीव कुमार का मूल नाम क्या था?
क्वेश्चन का उत्तर है हरिलाल जरीवाला। प्रसिद्ध अभिनेता संजीव कुमार का मूल नाम था, वो गुजरात के सूरत से थे संजीव कुमार, और उन्होंने शोले मूवी आपने देखी हो तो उसमें ठाकुर का किरदार उन्होंने निभाया था, बहुत ही प्रसिद्ध है। क्वेश्चन नंबर 48, पिरोटन द्वीप गुजरात के किस जिले में है? इस क्वेश्चन का उत्तर जामनगर जिले में पिरोटन द्वीप है, यहाँ पे कीमती मोती पाए जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 49, गुजरात में सबसे बड़ा बंदरगाह कौन सा है? इस क्वेश्चन का उत्तर है कंडला बंदर है, गुजरात में सबसे बड़ा बंदरगाह। क्वेश्चन नंबर 50, प्रसिद्ध क्रिकेटर जयदेव उनादकट गुजरात के किस जिले से है? क्वेश्चन का उत्तर पोरबंदर जिले से प्रसिद्ध गेंदबाज है भारतीय टीम के, इंडियन टीम के जय जयदेव उनादकट उनादकट। और दोस्तों यहाँ पे यह वीडियो समाप्त होता है। हमारा यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो, नॉलेजेबल लगा हो, आपकी स्टडी में हेल्पफुल लगा हो तो इसे लाइक जरूर कीजिए। हो सके तो आपके फेसबुक या व्हाट्सएप के स्टडी ग्रुप में इसे शेयर कीजिए ताकि कोई ज़रूरतमंद स्टूडेंट को ये वीडियो हेल्पफुल हो। और अभी तक आपने हमारा यह channel dream KBC GK channel subscribe नहीं किया है दोस्तों, आपको नम्र विनती रहेगी, आप नीचे रहे रेड कलर के सब्सक्राइब बटन को दबा दीजिए और बाजू में रहे बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि आपको हमारे आने वाले ऐसे ही नए नए नॉलेजेबल वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। दोस्तों जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।